इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
SBL Niccolum Metallicum Dilution एक बहुउद्देशीय होम्योपैथिक उपचार है जिसका उपयोग कई स्वास्थ्य जटिलताओं के इलाज के लिए किया जाता है। ये प्रभावी रूप से गंभीर सिरदर्द का इलाज करता है जो भूख की कमी और शारीरिक कमजोरी का कारण बनता है, और ये पाचन विकारों को ठीक करता है और कब्ज से राहत देने के लिए एक रेचक के रूप में कार्य करता है। इसका उपयोग श्लेष्म झिल्ली की सूजन के इलाज के लिए भी किया जाता है और लगातार छींकने और नाक बहने से राहत मिलती है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पुराने सिरदर्द को कम करने में मदद करता है। दो, श्वसन अंगों पर उल्लेखनीय प्रभाव डालता है और खांसी और गले की खराश का प्रभावी ढंग से इलाज करता है। तीन, पेट दर्द सहित पाचन संबंधी विकारों को ठीक करता है और भूख बढ़ाता है। चार, यह एक रेचक के रूप में कार्य करता है और कब्ज को ठीक करने के लिए इसका प्रभावी ढंग से उपयोग किया जा सकता है। पाँच, गंभीर रूप से दर्दनाक सिरदर्द और नसों के दर्द से जुड़ी स्थितियों से राहत देता है। छह, ये सर्दी और नजले का इलाज करता है और बंद नाक से राहत दिलाता है। सात, गले की खराश और उससे होने वाली घुटन को ठीक करने में कारगर। आठ, गैस्ट्रिक विकारों के इलाज में उपयोगी। नौ, पूरे शरीर में खुजली का इलाज करने और फोड़े फुंसियों को रोकने के लिए अत्यधिक लाभकारी उपाय।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।